ये देखो दोस्तों, मैंने यहाँ पर फ्राइड चिकन बनाया है। इस चिकन की खास बात यह है कि इसको डीप फ्राई तो करा ही नहीं है, कम तेल का इस्तेमाल किया है दोस्तों, और इस बात की गारंटी है कि चिकन एकदम सॉफ्ट बनेगा हमेशा और चिकन के एकदम अंदर तक टेस्ट आएगा। हेलो दोस्तों, मैं हूं भरत, आपका स्वागत है bharatzkitchen hindi में। तो फिर देर किस बात की, चलो फिर शुरू करते हैं। अब दोस्तों, ताकि आपको आसानी हो, इस रेसिपी में मैंने एक किलो चिकन का इस्तेमाल किया है। आधा किलो करी कट चिकन है ताकि मैं आपको दिखा पाऊँ कि आप कोई भी चिकन का यूज़ कर सकते हो, और आधा किलो मैंने ड्रम स्टिक्स यानी कि चिकन लेग्स का इस्तेमाल किया है। आप जब भी चिकन बना रहे हो तो उसको अच्छे से धोना बहुत ज़रूरी है। तो मैं हमेशा करता हूँ कि पानी में विनेगर डालता हूँ एक चम्मच तक, या नींबू भी आप डाल सकते हो। एक बड़ा चम्मच नमक का डालता हूँ, इसको अच्छे से मिलाता हूँ, पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देता हूँ। सारी गंदगी ऊपर आ जाती है और फिर जब आप दो से तीन बारी चिकन को धोगे तो चिकन एकदम साफ हो जाता है। जब भी दोस्तों आप फ्राइड चिकन बना रहे हो तो जितने लेग पीस हैं उसमें आप ऐसे कट ज़रूर लगा देना। ऐसे कट लगाने से तो आपको पता ही है कि अंदर तक फ्लेवर आता है, लेकिन एक और चीज़ होती है कि जब इनको पकाते हैं तो इसके अंदर टेम्परेचर भी एकदम इवन होता है। आप बस अभी चिकन में नमक डालना, हल्दी डालना और कश्मीरी लाल मिर्च डालना, इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाना और सीधा ही इनको पकाना शुरू कर देते हैं।
मैंने दोस्तों आपको तरी वाले चिकन की वीडियो में बताया ही था कि अगर आप नमक के साथ चिकन को भूनते हो तो अपने आप ही चिकन के अंदर नमक का फ्लेवर एब्जॉर्ब हो जाता है। हम भी यहाँ पर बिल्कुल वही करेंगे और यहाँ पर एक चीज और डालेंगे जिससे बिल्कुल गारंटी हो जाएगी कि चिकन के अंदर तक फ्लेवर आएगा और चिकन एकदम सॉफ्ट बन जाएगा।
तो दोस्तों अपना पैन चढ़ाना गैस पर गर्म होने के लिए, लेकिन पैन में तेल बिल्कुल मत डालना, बस गरम गरम पैन में आपने सीधा ही चिकन डालना है। अभी आप मीडियम फ्लेम पर चिकन को सिर्फ दो मिनट तक पका लेना। बेसिकली तब तक आपने पकाना है जब तक कि चिकन का कलर नहीं बदल जाता। ये देखो, पिंक था पहले, अब हल्का सा वाइटिश हो गया। तो जैसे ही ये स्टेज आ जाए फिर आप एक कप पानी डाल देना और पानी डालने के बाद गैस को लो फ्लेम पर ही रखना और सीधा ही ढक्कन लगा देना। और ऐसे ढक्कन लगा के दोस्तों दस मिनट तक चिकन को आराम से पकने देना। ऐसे आपका चिकन जो है बॉईल हो जाएगा और बहुत ही टेंडर बन जाएगा। यानी कि जब आप इसको फ्राई करोगे तो इसके अंदर पूरा टेस्ट भी होगा और चिकन सॉफ्ट भी होगा। ध्यान रहे दोस्तों, दस मिनट तक पकाना है और इतना पानी है नहीं इसमें, तो पाँच मिनट बाद आप एक बारी चिकन को चला देना ताकि एकदम इवन कुकिंग हो जाए। ऐसा ना हो कि ऊपर की सतह कच्ची रह जाए और नीचे पक जाए। तो एक बारी स्टर कर देना और फिर ढक्कन लगा के पाँच मिनट और पकने देना। दस मिनट के बाद आप ये देखोगे कि चिकन लगभग अस्सी टू नब्बे परसेंट पक चुका होगा, यानी कि हड्डी से अलग नहीं होगा। ये देखो आप। अब आपने क्या करना है कि चिकन के एक एक पीस को निकाल देना है एक जाली के ऊपर, क्योंकि अभी हमें चिकन को सुखाना है।
और आप सोच रहे हो कि भरत भाई ये जो पानी है इसका क्या हम करेंगे, ये तो वेस्ट हो जाएगा। नहीं नहीं दोस्तों, ये बहुत हेल्दी पानी है, इसमें चिकन की हड्डियों का फ्लेवर है, जेलेटिन है इसमें, तो आप इसका बहुत ही टेस्टी सूप बना सकते हो। या आप कोई भी chicken curry जब भी बनाओ आप उसमें ये डाल देना।
आप इस पानी को आराम से स्टोर करके भी रख सकते हो एक हफ्ते के लिए फ्रीजर में जमा कर। मैंने तो वैसे इसका बाय the way soup बनाया था और सूप बहुत ही हेल्दी, बहुत ही टेस्टी बनता है।
अच्छा, चिकन मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आप इसको तोड़ के देखोगे तो चिकन अंदर से पक चुका होगा। तो यही बढ़िया बात है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। इससे चिकन के अंदर भी फ्लेवर आएगा। ऐसा नहीं है कि लेग पीस पक गए हैं। अगर मैं आपको कोई भी और पीस दिखाऊं करी कट का छोटा पीस भी, तो वो भी एकदम सॉफ्ट है, है ना दोस्तों, एकदम बढ़िया। अभी क्या करना कि चिकन को ठंडा होने के लिए छोड़ देना पंखे के नीचे, पाँच मिनट लगेंगे। और जब तक हम पाँच मिनट में अपनी इंस्टेंट वाली स्पाइसी चटनी बना लेते हैं। चटनी के लिए मैंने यहाँ पर लगभग छः से सात हरी मिर्चें लिए हैं, आठ गार्लिक क्लोव्स लिए हैं। इसमें आप एक इंच तक अदरक डालना, ज़्यादा अदरक मत डालना, हाँ लेकिन भर के धनिया डालना, लगभग पचास ग्राम के आसपास तो डलेगा ही। एक चम्मच नमक डालना और लगभग चार से पाँच टेबलस्पून दही डालना और बस इसको मिक्सी में पूरा फाइन पेस्ट बना लेना। बहुत ही टेस्टी चटनी बनती है दोस्तों, सिर्फ इतने से इंग्रेडिएंट से। और ये जो फ्राइड चिकन है ना, इसके साथ बहुत अच्छी लगती है।
एकदम सिंपल से सामान से मैंने चटनी बनाई है, एकदम पटाखा सी चटनी है। आप इसको आराम से ही घर के सामान से ही बना लोगे।
इतनी देर में आपका चिकन भी ठंडा हो जाएगा और सूख चुका होगा। अब आपने क्या करना है, इसमें आपने दो टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है और बहुत थोड़ा सा सरसों का तेल डालना, बहुत थोड़ा सा। ये अदरक लहसुन का पेस्ट और सरसों ना एक लेयर बना देगा चिकन के ऊपर मॉइस्चर की, जिससे कि सारा मसाला जो है वो चिपक जाएगा चिकन के ऊपर। अभी आपको दिखाता हूँ। आप बस मसाले में नमक डालना, पीली मिर्च का पाउडर डालना। अगर पीली मिर्च नहीं है दोस्तों तो आप लाल मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हो, बस स्पाइसी वाला पाउडर यूज़ करना। साथ में एक चम्मच भुना हुआ जीरा, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच ही मैंने गरम मसाला डाला है। रंग के लिए कश्मीरी लाल मिर्च ज़रूर डालना, मेरा फेवरेट इंग्रेडिएंट कसूरी मेथी बिल्कुल मत भूलना, और साथ साथ इसके काली मिर्च भी डालना। ये सारी चीज़ों को आप अच्छे से मिला देना दोस्तों, और आप खुद ही देखना वो जो हमने अदरक लहसुन और तेल वाली टेक्निक करी है ना, उससे मसाला अपने आप ही चिपक जाएगा। हाँ लेकिन इस बात का ध्यान देना दोस्तों, चिकन बहुत ही डेलिकेट है, अगर आप अपने हाथों से ज़बरदस्ती करोगे इसके साथ तो ये टूटने लग जाएगा। तो आप ऐसे बोल को उछाल उछाल के भी कर सकते हो या किसी स्पैचुला से ऐसे हल्के हाथ से आप मिला सकते हो। मुझे थोड़ा सा चिकन सूखा सूखा लग रहा था, इसलिए मैंने कुछ बूंदे पानी की भी डाल दी है। और अब मसाला देखो कैसे चिपक चुका है एकदम, है ना, एकदम बढ़िया दोस्तों। अब बस आप इसमें दो बड़े चम्मच मैदा डालना और दो बड़े चम्मच बेसन डालना, और इनके स्टार्च को फुलाने के लिए आप यहाँ पर दो बड़े चम्मच दही के डाल देना।
ज़्यादा दही की ज़रूरत नहीं है, दो बड़ा चम्मच काफ़ी होगा। हम जब इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे ना दोस्तों, तो अपने आप ही मैदा और बेसन जो है उसके जो स्टार्च है वो बॉन्ड बनाना शुरू कर देंगे, जिससे कि बहुत ही अच्छी कोटिंग हो जाएगी चिकन के ऊपर। आप बस इस चिकन को पाँच मिनट के लिए इस मैरिनेशन में रखना, ज़्यादा देर रखने की कोई ज़रूरत नहीं है।
चिकन के अंदर पूरा टेस्ट भर रखा है हमने, तो आप चाहो तो आप इनको पांच मिनट रेस्ट करने के बाद ही सीधा इनको फ्राई कर सकते हो। चिकन के अंदर बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। लेकिन अगर आपके गेस्ट बाद में आ रहे हैं या लेट आ रहे हैं तो मैं आपको ये बता दूं कि आप इसको चौबीस घंटे भी मैरिनेशन में रख सकते हो, तब भी चिकन एकदम सही रहेगा। और जब भी आपके गेस्ट आए आप बस पांच मिनट पहले इनको फ्राई कर लेना, एकदम बढ़िया टेस्ट आ जाएगा। आपको बहुत ज्यादा तेल की जरूरत नहीं है फ्राई करते वक्त, तेल बहुत थोड़ा सा ही चाहिए, लेकिन कैसे फ्राई करना है बहुत मैटर करता है, तो थोड़ा सा ध्यान से देखना, नहीं तो चिकन बिल्कुल भी सही नहीं बनेगा।
कि इसको हाई फ्लेम पे बिल्कुल फ्राई नहीं करना। अगर आप हाई फ्लेम पे करोगे तो चिकन बाहर से तो पक जाएगा, लेकिन अंदर से जो थोड़ी सी कसर रहती है ना चिकन की, वो रह जाएगी। दूसरी बात, आपको चिकन को ज़्यादा स्टर बिल्कुल भी नहीं करना या ज़्यादा चलाना नहीं। आप इसको मीडियम फ्लेम पे आराम से पकने देना और दो से तीन मिनट बाद ही इसको फ्लिप करना, एकदम से मत करना दोस्तों। ज़्यादा टर्न करोगे तो chicken fry करते हुए टूट जाएगा। अगर आप आराम आराम से करोगे तो चिकन बहुत अच्छे से कुक हो जाएगा। इसकी बाहर की सरफेस थोड़ी सी करारी हो जाएगी और एकदम सॉफ्ट ही बना रहेगा। बस आपको दोस्तों इसको फ्राई करना है अच्छा सा रंग लेने तक, या जब तक ये ऐसे नहीं दिखने लग जाते। बस इस बात का ध्यान ज़रूर देना कि जितने लेग पीस है, जितने ड्रम स्टिक्स हैं, उनको फ्राई होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि उनके अंदर तक कुकिंग करनी है, तो आप उनको आराम से पकने देना। सीधा ही मैंने दोस्तों निकाल के इनको टिश्यू पेपर पे रखा है ताकि जितना एक्सेस तेल है वो सारा निकल जाए। और देखा ना आपने, एकदम इंस्टेंट फ्राइड चिकन आप बना सकते हो, बहुत ही फ्लेवरफुल, साथ में नींबू का रस डला हो और चिकन इतना सॉफ्ट हो। ओहो दोस्तों, है ना एकदम बढ़िया बात। तो आप ये बना कर देखना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि कैसा बना।
मैंने दोस्तों फ्राइड चिकन का तो आपको बहुत ही इजी सोल्यूशन बता दिया, लेकिन घर पे ही आप बिना अवन के, बिना तंदूर के बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा चिकन टिक्का बना सकते हो, एकदम सॉफ्ट। वो कैसे, उसके लिए आप ये वाली वीडियो देखना, आपके बहुत काम आएगी।